एवरीवन, आज की वीडियो में हम क्लास सेवेंथ की आपकी गणित की वर्कशीट नंबर फोर सॉल्व कर रहे हैं। डेट है इस वर्कशीट की 15 April 2021। आज की जो वर्कशीट है बच्चों, उसका टॉपिक है आपका आंकड़ों का दंड आलेख द्वारा निरूपण। अभी तक हमने आंकड़ों को समझ लिया कि आंकड़े क्या होते हैं, उसके बाद माध्य, माध्यक और बहुलक निकालना सीख लिया। आज हम दंड आलेख पे कैसे निरूपित करेंगे इसे देखेंगे, ठीक है। जिसके लिए सबसे फर्स्ट आपका एग्जाम्पल दिया है कि क्लास सेवेंथ है, उसके जो कक्षा अध्यापक है यानी क्लास टीचर है श्री आर के जैन ने सप्ताह के प्रत्येक दिन कार्यपत्रक यानी कि वर्कशीट भेजने वाले विद्यार्थियों के निम्न आंकड़े प्राप्त किए। जैसे दिन है आपका सोमवार, तो इस दिन चौंतीस बच्चे भेजते हैं, मंगलवार को अट्ठाईस, बुधवार को पैंतालीस, गुरुवार को अड़तालीस, शुक्रवार को उनतालीस और शनिवार को पैंतीस, ठीक है। इसे हमें दंड आलेख पे दर्शाना है, तो इसके लिए हमें कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है। जैसे सबसे फर्स्ट तो आपको आंकड़े चाहिए, दूसरा आपको एक एक्स अक्ष की ज़रूरत होती है। इस तरह की जो लाइन होती है उसे हम एक्स अक्ष कहते हैं और ये वाली जो लाइन होती है उसे हम वाई अक्ष कहते हैं और यहाँ पर आता है हमारा ज़ीरो, ठीक है। उसके बाद हम बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए बच्चों, यहाँ पर बनाया गया है, जैसा कि सबसे नीचे आप लिख लेंगे यहाँ पर दिन, सबसे सोमवार, मंगलवार, बुध, वीरवार, गुरुवार, शुक्रवार, ठीक है। और ये हमारी कौन सी लाइन हो गई, एक्स अक्ष हो गई, और ये हो गया हमारा वाई अक्ष, ठीक है। यहाँ पर लिख दिया हमने विद्यार्थियों की संख्या। आप इसे ग्राफ पेपर पे करेंगे बच्चों, ग्राफ पेपर पे इस तरह से बॉक्स बने हुए होते हैं, ठीक है। और एक बॉक्स में आपके टोटल टेन लाइन्स होते हैं, तो हमने एक बॉक्स को यानी एक सेंटीमीटर को दस विद्यार्थी माना है, ठीक है। इसीलिए ज़ीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, इस तरह हमने रख लिया। तो सोमवार को कितने बच्चे भेजते हैं, चौंतीस, तो हम थर्टी फोर, थर्टी फाइव से नीचे थोड़ा सा थर्टी फोर पे इस तरह से दर्शाएंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट है ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट कहाँ आएगा, ट्वेंटी और थर्टी के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ट्वेंटी एट को दर्शा दिया। बुधवार को फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव तक लेके जाएंगे हम। फिफ्टी और फोर्टी के बीच में एक लाइन होती है, ठीक है, जो फाइव को बताती है, तो फोर्टी फाइव वहाँ पे आएगा। उसके बाद है फोर्टी एट, तो ये आपका आएगा फिफ्टी से थोड़ा नीचे। शुक्रवार को है आपका थर्टी नाइन, तो थर्टी नाइन हमारा आएगा फोर्टी से थोड़ा सा नीचे। और उसके बाद लास्ट है आपका थर्टी फाइव, ठीक है, तो थर्टी फाइव, थर्टी और फोर्टी के बीच में आएगा। तो इस तरह से आप अपना दंड आलेख तैयार करेंगे, ठीक है। नीचे हमने दिनों के नाम लिख दिए और साइड में यानी यहाँ पर वाई पे हमें विद्यार्थियों की संख्या लिख दी, ओके। उसके बाद हमारे लिए क्वेश्चंस दिए गए हैं बच्चों, जो कि आपको सॉल्व करने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित आंकड़े किसी कक्षा के छः विद्यार्थियों द्वारा पचास में से प्राप्त किए गए कुल अंकों को दर्शाते हैं, इन्हें एक दंड आलेख द्वारा निरूपित कीजिए। तो यहाँ पर बच्चों के नाम दिए गए हैं A B C D E F, और इनको जो मार्क्स मिले हैं, जैसे कि ए को मिला है ट्वेंटी फाइव, बी को मिला है थर्टी सिक्स, सी है उसको मिला है फोर्टी टू, डी को ट्वेंटी नाइन, ई को थर्टी नाइन और एफ को फोर्टी फाइव, ठीक है। तो आप सबसे पहले ग्राफ पेपर लेना, ठीक है, या फिर आप अपने पेज पे भी दर्शा सकते हो। उसमें सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर एक लाइन लगाना, इसको लिखना एक्स और इस वाली लाइन को लिखना वाई, ठीक है। नीचे लिखना नेम यानी कि नाम, यहाँ पे A B C D E F जितने भी नाम है उतने लिख देना और इधर मार्क्स बना देना, ठीक है। Ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, जहाँ तक भी आपको ले जाना हो, जो हाईएस्ट वैल्यू होती है वहाँ तक ही ले जाते हैं।
उसके बाद यहाँ पर स्केल यानी कि पैमाना लिखना पड़ता है बच्चों कि वाई पे आपने क्या दर्शाया तो वाई यानी एक सेंटीमीटर बराबर हमने टेन मार्क्स दर्शाए हैं, ठीक है। यहाँ पर लिख देना आप टेन मार्क्स यानी दस प्राप्तांक लिख हिंदी में भी लिख सकते हो आप। तो ए यानी ए को कितने नंबर मिले हैं, तो ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी और थर्टी के बीच में यहाँ ट्वेंटी फाइव आप दर्शाओगे। उसके बाद है कि बी को कितना मिला है, तो थर्टी सिक्स, तो आप थर्टी सिक्स तक लेके जाओगे, ठीक है। फिर सी को कितना मिला है, फोर्टी टू, तो फोर्टी और उसके बाद दो और गिन लेना, फिर थर्टी से थोड़ा सा कम, ठीक है, ट्वेंटी नाइन, बिल्कुल ट्वेंटी नाइन ऐसे दर्शाओगे। फिर थर्टी नाइन है तो थ्री थर्टी और फोर्टी के बीच में बिल्कुल फोर्टी से एक कम थर्टी नाइन इस तरह से दर्शा दोगे। फोर्टी फाइव आपको करना है तो फोर्टी फाइव आप कैसे करोगे, फोर्टी और फिफ्टी के बीच में एक थोड़ी सी डार्क लाइन होती है, वहाँ पे फोर्टी फाइव को दर्शा दोगे। और ये सारा का सारा आप कैसे करोगे, स्केल की हेल्प से करोगे, ठीक है। विदाउट स्केल कोई नहीं करेगा वरना ये गलत हो जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है बच्चों, यहाँ पे कलर्स नेम दिए गए हैं और विद्यार्थियों की संख्या दी गई है। क्वेश्चन है आपका कि छठी और सातवीं कक्षाओं के 200 विद्यार्थियों से उनके मनपसंद रंग का नाम बताने के लिए कहा गया ताकि यह निर्णय लिया जा सके कि उनके स्कूल के भवन का क्या रंग रखा जाएगा। इसके परिणाम निम्नलिखित सारणी में दर्शाए गए हैं। इन आंकड़ों को एक दंड आलेख द्वारा निरूपित कीजिए। तो आप इसका आंसर यहाँ से कर लेना, ठीक है। सबसे पहले नीचे की तरफ हम कलर्स नेम लिख देंगे, इस तरह से एक्स बनाओगे आप और यहाँ पे वाई बनाओगे, ठीक है। यहाँ पे लिखोगे कलर्स यानी कि रंग और यहाँ पे लिखोगे नंबर ऑफ स्टूडेंट, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट है लाल, लाल रंग कितने लोगों को पसंद है, फोर्टी थ्री, तो यहाँ से जीरो से स्टार्ट करोगे और फोर्टी थ्री तक लेके जाओगे, ठीक है। फोर्टी और फिफ्टी के बीच में फोर्टी थ्री, फोर्टी से गिनना स्टार्ट करना, वन टू थ्री, तो फोर्टी थ्री। उसके बाद भूरा कलर कितने लोगों को पसंद है, फिफ्टी फाइव, तो फिफ्टी और सिक्सटी के बीच में आ जाएगा हमारा फिफ्टी फाइव, ठीक है। उसके बाद नाइनटीन है, नाइनटीन ब्लू कलर यानी नीला कलर कितने लोगों को पसंद है, नाइनटीन, तो आप इस तरह से नाइनटीन का बनाओगे, ठीक है। ब्लैक कलर कितने लोगों को पसंद है, फोर्टी नाइन लोगों को, तो फोर्टी नाइन। और उसके बाद गुलाबी थर्टी फोर, इस तरह से, ठीक है। और आप स्केल भी लिख देना कि वाई पे हमने क्या दर्शाया है, एक सेंटीमीटर हमने दर्शाया है कि दस स्टूडेंट्स के बराबर है, ओके। तो ये थी आज की आपकी वर्कशीट, आई होप आपको अच्छी लगी हो। Thank you so much.